Hello guys, I PK Chaudhary welcomes you all to our YouTube channel Creative Study AK. So guys, सबसे पहले अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन प्रेस करें और वीडियोस अच्छी लगे तो लाइक एंड शेयर ज़रूर करें। सो गाइस, आज हम इस वीडियो में स्टार्ट कर रहे हैं stereochemistry जो कि सैम वन में है जीजेयू के अकॉर्डिंग। ओके, सो सबसे पहले देखो व्हाट इज stereochemistry. भाई हम चैप्टर पढ़ रहे हैं stereochemistry, है ना, तो क्या है ये stereochemistry, क्या पढ़ते हैं? एक हमें पता है कि इस केमिस्ट्री की क्या है, ब्रांच है, जिसमें हम क्या करते हैं, कोई मॉलिक्यूल है, क्या है मॉलिक्यूल, उसके एटम्स को हम अरेंज करते हैं डिफरेंट अरेंजमेंट्स में। क्या करते हैं, कोई भी एक मॉलिक्यूल है उसके डिफरेंट डिफरेंट एटम्स उसके ऊपर लगे होते हैं, उनका अरेंजमेंट हम चेंज करते हैं। एक एटम इधर है, एक इधर है, एक इधर है, इधर है। उसके बाद क्या हो गया, इस एटम को मैं यहाँ कर दूँ, यहाँ कर दूँ, मतलब अरेंजमेंट डिफरेंट डिफरेंट अरेंजमेंट हो जाते हैं मॉलिक्यूल के। तो उसकी जो स्टडी हम करते हैं उसको हम बोलते हैं stereochemistry. ठीक है, it involves the study of relative spiral arrangement of an atom that form the structure of molecule. इतनी बात समझ आ गई। अब देखो जो stereochemistry है उसका दूसरा नाम भी है थ्री डी केमिस्ट्री। ठीक है, अब इंडिया में तो मेन होता है ना कि हमारा घर का नाम अलग होएगा, स्कूल का नाम अलग होएगा, ये चीज़ होती है। तो क्या है stereochemistry का दूसरा नाम क्या है, थ्री डी केमिस्ट्री। अब थ्री डी केमिस्ट्री क्यों है? सबसे पहले देखो, अगर मैं कोई भी मॉलिक्यूल बना दूं, ये है कार्बन, कार्बन के साथ कितनी बॉन्ड बनेगी, चार बॉन्ड बनेगी, चार हाइड्रोजन मैंने उसको लगा दिए, तो ये मैंने क्या बना दिया, टू डी में स्ट्रक्चर बना दिया, क्योंकि हमारा जो पेज है, जो सरफेस है वो क्या है, टू डी है। तो हम जो stereochemistry करते हैं तब हम मॉलिक्यूल्स को थ्री डी में स्टडी करते हैं। किसमें करते हैं, थ्री डायमेंशंस में स्टडी करते हैं। यानी अब एक पंगा और होएगा कि हम क्या करते हैं, पेज पे अगर यहाँ मैं ड्रॉ करूँ स्क्रीन पे भी तो क्या होएगा, टू डी। तो stereochemistry में हम थ्री डी में करते हैं। तो stereochemistry में क्या है, मॉलिक्यूल्स को थ्री डी में शो कैसे करेंगे, टू डायमेंशन पे थ्री डी में कैसे शो करेंगे, वो भी क्या है, डिफरेंट डिफरेंट हमें स्ट्रक्चर सिखाता है वो। यानी जितनी भी stereochemistry है हम उसमें सारा काम किस में करेंगे, थ्री डी में करेंगे। ठीक है गाइस, इतनी बात समझ आ गई होगी। सबसे पहले क्या है, रिलेटिव अरेंजमेंट्स की स्टडी हम करते हैं stereochemistry में, उसका दूसरा नाम है थ्री डायमेंशन केमिस्ट्री, ठीक है। जितने भी हम मॉलिक्यूल्स बनाएंगे उनका स्ट्रक्चर क्या होगा, थ्री डायमेंशंस में हम उसको ड्रॉ करेंगे, ठीक है, on two D surface. Okay, इतनी बात समझ आ गई होगी। उसके बाद नेक्स्ट टॉपिक है हमारे पास स्टीरियो आइसोमेरिज्म। स्टीरियो आइसोमर्स क्या होते हैं, स्टीरियो आइसोमर्स क्या होते हैं? देखो सिंपल सी बात है, आइसोमर्स वो आइसोमर्स जिनका क्या होता है, जो स्ट्रक्चर फॉर्मूला तो सेम होता है, स्ट्रक्चर फॉर्मूला क्या होता है, सेम होता है, लेकिन जो एटम्स का अरेंजमेंट है वो डिफरेंट हो जाता है। एटम्स का अरेंजमेंट क्या हो जाता है, डिफरेंट हो जाता है। जैसे नॉर्मल सी बात है, अब मैं पिंकी हूँ तो मैं पिंकी ही रहूंगी, ठीक है, या मैं जीन डाल लूँ, मतलब ड्रेस क्या कर सकती हूँ मैं, वियर्स चेंज कर सकती हूँ, है ना। तो वही चीज़ है कि हम क्या करेंगे, उसका जो स्ट्रक्चर है, जो फॉर्मूला है वो सेम ही रहेगा। अब मैं पिंकी हूँ, पिंकी ही रहूंगी, चाहे मैं कोई भी कपड़े डाल लूँ, है ना। इसमें क्या करना है, बस जो एटम्स लगे हैं उनकी अरेंजमेंट चेंज कर देते हैं, उसकी जगह चेंज कर देते हैं, ठीक है। ये कार्बन है, देखो ये एग्जाम्पल दे दिया कि कितने कार्बन है, दो कार्बन के बीच डबल बॉन्ड, एक कार्बन ये, एक कार्बन ये, मिथाइल ग्रुप बोल सकते हैं, दो मिथाइल ग्रुप है, टोटल कार्बन कितने हो गए, चार, है ना। तो चार के साथ क्या है, दो हाइड्रोजन अकेले लगे हैं, ये मिथाइल ग्रुप है तो मिथाइल ग्रुप के पास तीन हाइड्रोजन तो होते ही हैं। ओके, अब इसमें क्या कर दिया, ऐसे अरेंज किया हुआ है इसको। अब इसमें देखो डायगोनल्स में सेम एलिमेंट है, सेम एटम है, hydrogen hydrogen, C H three C H three, यही है। ये होता है ट्रांस, ये वर्ड आप याद रखोगे, वैसे हम बचपन से ही पढ़ते आ रहे हैं ना, ट्रांस बोलते हैं इस अरेंजमेंट को, डायगोनल्स पे जो सेम एटम्स लगे होते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्या है, अगर हम सेम साइड पे लगा दें, जैसे C H three C H three, ये क्या है, एच एच, इसको हम बोलते हैं सीज। अब इसमें चार कार्बन है, इसमें भी चार कार्बन है, है ना, दो हाइड्रोजन दो हाइड्रोजन, इनके साथ तीन हाइड्रोजन तीन हाइड्रोजन तीन हाइड्रोजन तीन हाइड्रोजन, तो क्या हो गया, फॉर्मूला सेम है, बस स्ट्रक्चर एटम्स के जो स्ट्रक्चर है, जगह है, वो क्या होगी, चेंज कर दी, है ना। तो उसको हम बोलेंगे स्टीरियो आइसोमर। सिंपल सा बात है कि क्या है, isomers which have same structure formula but have different arrangement of an atom. समझ आ गया गाइस? सेम साइड में है तो सिस बनेगा, डायगोनल्स में है तो ट्रांस बनेगा। अब टाइप ऑफ स्टीरियो आइसोमर्स, इस फिनोमिना को बोलते हैं stereo isomerism. Type of stereo isomers दो टाइप के होते हैं, एक क्या है कन्फर्मेशनल, एक कॉन्फ़िगरेशनल। एक में फिगर आएगा, एक में फॉर्म आएगा, F O R M form, ठीक है। अब इनमें क्या डिफरेंस है जी, इसमें देखो कन्फर्मेशनल, ठीक है, फॉर्म आ रहा है एफ ओ आर एम। इसमें क्या है, जो स्टीरियो आइसोमेरिज्म है तो नॉर्मल सी बात है, जो एटम्स की रिलेटिव पोजीशन होगी वो क्या होगी, डिफरेंट होगी, एक दूसरे से डिफर करेगी, ठीक है।
एक मॉलिक्यूल को दूसरे में हम कन्वर्ट कर सकते हैं बाय सिंपल रोटेशन। अगर हम रोटेट कर दे किसी एंगल पे तो वो क्या हो जाएगा, कन्वर्ट हो जाएगा। अब इसको मैं दोबारा से ए में भी कन्वर्ट कर सकती हूँ, यानी इसमें जो है क्या होगा, making, breaking and making of bond नहीं होगा, यानी बॉन्ड नहीं टूटेगी, बॉन्ड क्या रहेगी, फिक्स रहेगी। समझ आ गया? Okay, interconversion can not, do not require, can't require breaking and making of bond. Configurational में क्या होएगा, कॉन्फ़िगरेशनल में क्या होता है, इंटरकन्वर्जन तो होता है, एक ही कैसे होता है, एक बॉन्ड टूटेगी दूसरी बनेगी, क्या होगी, एक बॉन्ड टूटेगी दूसरी बनेगी। ये आपको डिफरेंस याद रखना है। उसके बाद type of configurational isomer, figure F I G है, ठीक है। ये क्या है, सबसे पहले ऑप्टिकल आइसोमर्स। ऑप्टिकल आइसोमर्स क्या होते हैं, देखो स्टीरियो आइसोमर तो है ही, एटम्स की पोजीशन तो चेंज होगी ही, रिलेटिवली डिफर करेगी। अब इस केस में एक कंडीशन आ गई सिंपल, क्या होगा, जो हमारा राइट में है वो लेफ्ट में चला जाएगा, जो लेफ्ट में है वो राइट में आ जाएगा। समझ आ गया। अब जैसे ओ एच ग्रुप है, ओ एच ग्रुप राइट में है, है ना, तो राइट वाला कहाँ गया, लेफ्ट में गया, ठीक है। ये हाइड्रोजन इसके कंपैरिजन में चेंज होएगा, ये क्या रहेगा, C O O H, C O H, C H three, C H three same है, ये भी समझ आ गया, ठीक है। अगर राइट में है तो डी हम यूज करते हैं और लेफ्ट में हो तो एल यूज करते हैं ना, लीवो एंड डेक्स्ट्रो। ये हम stereochemistry में ट्वेल्थ में पढ़ते हैं। उसके बाद देखो ये बात समझ आ गई, डी कब यूज करेंगे, जब हमारा ओ एच ग्रुप कहाँ है, राइट में है, लेफ्ट में आ जाएगा तो एल, लीवो जिसको हम बोलते हैं, इसको डेक्स्ट्रो रोटेटरी, लीवो रोटेटरी। उसके बाद है हमारे पास जियोमेट्रिकल आइसोमर्स। जियोमेट्रिकल आइसोमर में क्या होता है, कुछ ना कुछ रिस्ट्रिक्शंस होते हैं, रिजिडिटी होती है मॉलिक्यूल के ऊपर, ठीक है। अब देखो मैंने आपको स्टार्टिंग में ही बताया था कि जो क्या है रिप्रेजेंटेशन हम करते हैं, क्या करते हैं, रिप्रेजेंटेशन करना है टू डी पे। मेरी स्क्रीन क्या है, टू डी है, लेकिन मुझे मॉलिक्यूल दिखाना है थ्री डी में, तो उसके लिए डिफरेंट डिफरेंट साइंटिस्ट ने अपने अपने फॉर्मूले, अपने अपने स्ट्रक्चर्स दिखाए थे। फॉर्मूले तो सेम ही रहेंगे ना, स्ट्रक्चर्स बनाए उन्होंने। कैसे, सबसे पहले है साहोर्स, ठीक है। साहोर्स में क्या किया, जो बॉन्ड दिखाई वो डायगनली दिखाई, ठीक है। इस मॉलिक्यूल को जैसे जब स्क्रीन पे है तो मेरे को ये कैसे दिख रहा है, ऊपर से दिख रहा है ना, अबव दिख रहा है, यानी ऊपर का मुझे दिख रहा है कि ये कार्बन है, एक ये कार्बन है। तो एक तो हम साइड व्यू देखते हैं, एक फ्रंट व्यू देखते हैं, एक बैकवर्ड व्यू देखते हैं। ये क्या है, अबव व्यू है, यानी कुछ चीज मेरे नीचे रखी है, मैं ऊपर से उसके देख रही हूँ।
ठीक है, तो दो कार्बन है, जो ये पॉइंट होता है ना, यहाँ कार्बन प्रेजेंट होते हैं, ठीक है, ये पता ही होगा, फिर भी मैंने बता दिया किसी को डाउट हो तो कि क्या है, यहाँ कार्बन है, इस कार्बन के साथ तीन हाइड्रोजन, तीन हाइड्रोजन, तीन हाइड्रोजन, तीन हाइड्रोजन। इतनी बात समझ आई। उसके बाद क्या चेंज किया इसने, क्या चेंज किया, देखो एक हाइड्रोजन ऊपर है, है ना, दो हाइड्रोजन यहाँ है, यहाँ पे भी सेम, एक ऊपर और दो इस साइड, ठीक है। तो ये क्या है, सेम कॉन्फ़िगरेशन बन रही है ना, सेम पैटर्न है, पैटर्न बोल दो अपनी लैंग्वेज में बात करें तो सेम पैटर्न है, तो इसको हम बोलेंगे एक्लिप्ड। क्या बोलेंगे, एक्लिप्ड, ठीक है। स्टैगर अपोजिट हो जाता है, अगर एक ऊपर है दो नीचे है तो दो ऊपर एक नीचे, ठीक है, स्टैगर्ड, इसको क्या बोलेंगे, स्टैगर्ड। ओके जी, ये था साहोर्स का। अब इसकी करेक्टरिस्टिक्स है, मॉलिक्यूल को हम अबव देख रहे हैं, ये मैंने आपको बता दिया। जो बॉन्ड्स है कार्बन के बीच में वो डायगोनली है, ठीक है। जो हमारा डाउनवर्ड है, जैसे नीचे वाला जो कार्बन है वो हमारे फ्रंट में है, और जो ऊपर वाला है वो क्या है, बैकवर्ड है, ठीक है। उसके बाद है फ्लाइंग वेज। फ्लाइंग वेज में क्या होगा, फ्लाइंग वेज में क्या किया उसने, बॉन्ड्स को डिफ्रेंशिएट कर दिया। यहाँ कार्बन है, यहाँ कार्बन है, समझ आ गया। ये है सॉलिड लाइन, ये भी सॉलिड लाइन। जो ये सॉलिड लाइन है ये प्लेन के ऊपर है, एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस दो प्लेन तो होते हैं, टू डी है ना, तो ये क्या है, प्लेन के ऊपर है। आ गया समझ। ये जो वेज है ये अबव द, अब ये वेज गाइज, ये है वेज, वेज जो है वो क्या है, अबव द प्लेन है, ऊपर, और जो ये डॉटेड वाली है ये बिलो द प्लेन है। समझ आ गया। वेज को हम ऐसे शो करते हैं, इसको हम कलर फिल करेंगे, ठीक है। ये वेज है, सॉलिड सिंपल प्लेन को रिप्रेजेंट करती है, और जो ये डॉटेड वाली है ये क्या है, बिलो द प्लेन. समझ आ गया, थ्री डी में हो गया। एज्यूम कर लो कि तुम कार्बन हो, खुद कार्बन हो, ये कार्बन है, कोई चीज क्या है, दो तो प्लेन पे लाई करेगी, एक बॉन्ड ये हो गया, एक क्या होगा, ये हो गया, है ना। अब क्या है, एक प्लेन के ऊपर होगी, प्लेन के ऊपर है तो मैं क्या बनाऊंगी, वेज से, और डाउनवर्ड है तो क्या होगा, डॉटेड। अंडरस्टैंड। ये था फ्लाइंग वेज रिप्रेजेंटेशन। इसमें क्या करना है, सेम चीज स्टैगर्ड बता सकते हो। अब ये क्या है, ये हाइड्रोजन, ये हाइड्रोजन, ये डॉटेड, ये डॉटेड, अपोजिट है ना, ये क्या हो गया, स्टैगर्ड। ये क्या है, सेम है, तो ये क्या हो गया, एक्लिप्ड हो गया। तो ये सिंपल सी चीजें थी, बार बार मैं ये रिपीट नहीं करने वाली। स्टैगर्ड और मतलब समझ आ गया होगा एक्लिप्ड क्या होती हैं।
ओके, तो अब नेक्स्ट देखो, wedge represent the bond lying above the plane, ordinary line जो है विद इन द प्लेन मतलब एक्स एक्सिस वाई एक्सिस, और डॉटेड जो लाइंस है वो रिप्रेजेंट करती है बिलो द प्लेन। ठीक है, ये समझ आ गया। उसके बाद नेक्स्ट जो है न्यूमैन प्रोजेक्शन फॉर्मूला है। न्यूमैन ने क्या किया था, ये बात समझना थोड़ी सी। देखो इसने दो कार्बन है ना, कैसे शो किया, ये सर्कल है, इसके सेंटर में मेरा एक कार्बन है जिसको मैंने सी वन लिख दिया। इस कार्बन से एक हाइड्रोजन ये गई, एक ये गई, एक ये गई, समझ आ गया। अब इसके बैक में क्या है, इसके बैक में भी क्या है मेरे पास, कार्बन है। इसके बैक में एक बॉन्ड है, जैसे ऐसे मैं दिखा रही हूँ, मतलब ऐसे पॉसिबल नहीं है, ये सी टू है, मतलब इसके जस्ट बैक में क्या है मेरा बॉन्ड है, तो बॉन्ड क्या करेगा, ठीक है, बॉन्ड है, ये सी टू समझ आ गया कहाँ है। उसके बाद सी टू है, एक हाइड्रोजन, ये क्या है सी टू की, ये भी सी टू की और ये सी टू की, यानी जो सर्कल से बाहर बनाएंगे ना टच करके, वो बैक वा, बैक वाले की, यानी सी टू की बॉन्ड्स है, जो ऊपर है वो सी वन की बॉन्ड्स है। इतनी बात भी समझ आ गई। अब बता सकते हो ना क्या है, ये क्या बन गया, स्टैगर्ड, ये स्टैगर्ड है, ये एक्लिप्ड है। तो न्यूमैन ने ऐसे अपने मतलब टू डी को हम शो कर सकते हैं, थ्री डी को हम शो कर सकते हैं टू डी में। स्ट्रक्चर समझ आ गए। उसके बाद है हमारे पास व्हाट इज कन्फॉर्मेशन। ठीक है, कन्फॉर्मेशन क्या होता है, देखो डिफरेंट स्ट्रक्चर्स जितने हमारे बन जा, बन जाते हैं, डिफरेंट नंबर ऑफ, मतलब इन्फिनाइट नंबर ऑफ क्या हो सकता है, अरेंजमेंट बन सकते हैं जब हम रोटेशन करवाते हैं किसी मॉलिक्यूल की। ठीक है, ये बात भी समझ आ गई। यानी infinite number of elementary arrangements of an atom in a space, यानी infinite number of elementary arrangements हमारे बन जाते हैं which result through the rotation about single bond. Single bond से उसकी हम क्या करवाएंगे, रोटेशन करवाएंगे कुछ ना कुछ एंगल पे, तो हमारे क्या बन जाएंगे, इन्फिनाइट नंबर ऑफ अरेंजमेंट्स बन जाते हैं, उसको हम बोलते हैं कन्फर्मेशंस। ये इसकी डेफिनेशन है। अब देखो कन्फर्मेशंस हम डिस्कस करेंगे इथेन के, किसके, इथेन के कितने बनेंगे, कैसे बनेंगे। इथेन, इथ का मतलब दो कार्बन, ठीक है, सिंगल बॉन्ड, एन का मतलब सिंगल बॉन्ड, और इस कार्बन के पास तीन हाइड्रोजन, इस कार्बन के पास भी तीन हाइड्रोजन बनेगी। इतनी बात समझ आ गई होगी। अगर हम एक मिथाइल ग्रुप को क्या करेंगे, फिक्स रखेंगे और दूसरे को रोटेट करेंगे, तो हमारे पास क्या बनेंगे, डिफरेंट डिफरेंट अरेंजमेंट्स बनेंगे। ठीक है, सी एच थ्री को मिथाइल ग्रुप बोलते हैं, इतना भी पता होगा। ओके, ठीक है, इतनी बात समझ आ गई, मिथाइल ग्रुप बोलते हैं। अब क्या करेंगे, देखो बहुत सारे हमारे पास क्या है, स्ट्रक्चर्स बन जाते हैं, बहुत सारे स्ट्रक्चर्स बना जाते हैं, लेकिन जो हमारे पास मेन है वो क्या होते हैं, स्टैगर्ड और एक्लिप्ड ही हम डिस्कस करते हैं। समझ आ गया। और एक चीज़ मोस्ट इम्पोर्टेंट जो ध्यान रखनी है, कन्फर्मेशंस अलग अलग बनेंगी, लेकिन जो बॉन्ड एंगल है और बॉन्ड लेंथ है किसी भी मॉलिक्यूल की, ठीक है, वो क्या रहती है, सेम रहती है। क्या रहती है, सेम। ये बात भी आप याद रखोगे। उसके बाद देखो मैंने ये बता दिया इनफाइनाइट नंबर ऑफ कन्फर्मेशंस बनती है, तो उसमें बहुत दो ही इंपॉर्टेंट है जो हम क्या कर रहे थे, स्टैगर्ड और एक्लिप्ड। ठीक है, उसके बाद हमारे पास आता है एनर्जी डायग्राम। एनर्जी डायग्राम में हम क्या करेंगे, देखो ऐसे बना, एक्स एक्सिस पे मैंने ले लिया एंगल ऑफ रोटेशन। मैंने क्या बताया था कि एक मॉलिक्यूल को, एक एटम को फिक्स रखा, दूसरे को रोटेट करेंगे, तो रोटेट करेंगे कुछ ना कुछ एंगल से रोटेट करेंगे, उस एंगल को हम बोलते हैं एंगल ऑफ रोटेशन। ठीक है, एक्स एक्सिस पे। वाई एक्सिस पे मैंने ले लिया पोटेंशियल एनर्जी। क्या ले लिया, पोटेंशियल एनर्जी। इतनी बात समझ आ गई। पोटेंशियल एनर्जी ली, इनिशियली मैंने क्या ले लिया, जीरो डिग्री पे जो मेरा मॉलिक्यूल है वो है एक्लिप्ड। क्या है, एक्लिप्ड। ठीक है, एक्लिप्ड है, स्टार्टिंग में मैंने ले लिया एक्लिप्ड, देखो ये एक्लिप्ड है यहाँ पे। उसके बाद देखो मैं रोटेट करूंगी, तो रोटेट करने के बाद क्या होगा, रोटेट करने के बाद हमारे पास होगा स्टैगर्ड, स्टैगर्ड से फिर एक्लिप्ड, फिर स्टैगर्ड, फिर एक्लिप्ड, स्टैगर्ड, एक्लिप्ड। ये समझ आ गई। ये स्ट्रक्चर्स आपको बनाने आते हैं, स्टैगर्ड कैसे बनाओगे, एक्लिप्ड कैसे बनाओगे। उसके बाद देखो ये क्या है, जीरो पोटेंशियल एनर्जी। ठीक है, अब हमारा स्टैगर्ड कहाँ आ रहा है, इस लाइन पे लाई कर रहे हैं, जीरो पे, स्टैगर्ड, स्टैगर्ड। एक्लिप्ड क्या है, एक्लिप्ड की एनर्जी ज़्यादा है स्टैगर्ड से, ये बात याद रखनी है। ऊपर बन रहा है, एनर्जी ज़्यादा होगी ऑब्वियसली, दिख ही रहा है ग्राफ में। अब देखो जिसकी एनर्जी ज़्यादा वो लेस स्टेबल, जिसकी एनर्जी कम वो मोर स्टेबल। ये बात भी समझ आ गई। तो हमारा स्टैगर्ड क्या है, ज़्यादा स्टेबल होता है एज कंपेयर टू एक्लिप्ड। समझ आ गया। ये सिंपल सा ग्राफ है जो आपको याद करना है, पेपर में हंड्रेड एंड वन परसेंट आता है, तो इसकी आपको पता होना चाहिए कि, और एनर्जी गैप जो है इनके बीच में स्टैगर्ड और एक्लिप्ड में वो है ट्वेल्व पॉइंट फाइव फाइव, यानी एनर्जी गैप स्मॉल है, मतलब ज़्यादा लार्ज नहीं है कि ये क्या कर दे, रोटेशन को स्टॉप कर दे, कि एक्लिप्ड स्टैगर्ड में कन्वर्ट ना हो, फिर स्टैगर्ड बन गया तो एक्लिप्ड में कन्वर्ट ना हो, यानी रोटेशन हमारा चलता रहेगा।
इंटर कन्वर्टेबल है ये सब। उसके बाद देखो स्टैगर्ड इज मोर स्टेबल, मैंने ये बता दिया। अब देखो क्यों है स्टेबल, अब मैंने ये तो बता दिया कि एनर्जी क्या है, कम है। अब क्या होगा, ये मैंने क्या बना दिया, डायग्राम। सारा खेल किसका है, स्ट्रक्चर का है। इस स्ट्रक्चर में देखो ये जो कार्बन है और ये कार्बन है, ये क्या है, नॉन बॉन्डेड कार्बन है। क्या है, नॉन बॉन्डेड कार्बन है। कैसे, क्योंकि ये वाली कार्बन किसकी है, सी वन की, ये वाली सी टू की। ये बात भी समझ आ गई। अब इनके बीच में क्या होगा, मैक्सिमम गैप जितना हो सकता है ना, ये दूर हो सकते हैं वो है। अब हाइड्रोजन हाइड्रोजन है, क्या करेंगे, रिपेल करेंगे। सेम हाइड्रोजन हाइड्रोजन है तो क्या करेंगे, रिपल्शन होगा या अट्रैक्शन, रिपल्शन होगा ऑफ कोर्स। तो अगर इनका गैप ज्यादा है तो रिपल्शन कम होगा, ठीक है। एक्लिप्ड के केस में क्या है, ये दोनों पास पास है तो रिपल्शन भी क्या होगा, ज्यादा होगा। उसकी वजह से स्टेबिलिटी क्या करती है, इसकी डिक्रीज करती है, इसकी इंक्रीज करती है। रीजन समझ आ गया, सॉरी। उसके बाद देखो इन स्टैगर्ड कॉन्फ़िगरेशन, मैं सिंपल लैंग्वेज में बता रही हूँ, अब मैंने समझा दिया, अब इंग्लिश में जैसे लिखोगे वो है। Any two hydrogen atom on adjacent carbon atom non bonded hydrogen, समझ आ गया क्या, एडजेसेंट कार्बन यानी C one C two, non bonded hydrogen कि वो बॉन्ड नहीं होगा, ऑब्वियसली बॉन्ड नहीं होगा क्योंकि अलग अलग कार्बन के हम ले रहे हैं। Are as far as possible, okay, repulsion between electron cloud of sigma bond of two hydrogen is minimum. Repulsion क्या होगी, डिस्टेंस ज़्यादा है, फार है, रिपल्शन मिनिमम होगी। लेकिन एक्लिप्ड के केस में क्या है, बिल्कुल एक दूसरे के पास है तो उसमें रिपल्शन ज़्यादा होगी। सिंपल सी बात समझ आ गई। उसके बाद देखो रिपल्शन क्या होगी, ज़्यादा होगी। एनर्जी लेवल क्या है, 12.55 है। जो एनर्जी बैरियर है वो ज़्यादा लार्ज नहीं है कि वो क्या कर दे, रोटेशन को स्टॉप कर दे। रोटेशन हमारी स्टॉप नहीं होगी, यानी रूम टेम्परेचर पे दोनों कन्फर्मेशंस जो है वो इंटर कन्वर्टेबल है। एक्लिप्ट से क्या बन रही है, एक्लिप्ट से स्टैगर, स्टैगर से एक्लिप्ट, फिर क्या बन रही है, स्टैगर्ड बन रही है। तो इंटर कन्वर्ट हो रही है ना एक दूसरे में, तो ये चलता जाएगा। उसके बाद क्या है, प्रोपेन। प्रोपेन मतलब कार्बन कार्बन कार्बन, तीन कार्बन है ना, ओके, एक C H three, C H two, C H three, ये समझ आ गया। अब क्या करेंगे हम, सेकंड कार्बन को फिक्स रखेंगे और बाकियों को रोटेट करेंगे। सेम चीज बहुत सारी कन्फर्मेशंस बनेगी। टू ही हमारी स्टेबल होती है, स्टैगर्ड और एक्लिप्ड, तो ये स्टैगर्ड और एक्लिप आप दिखा दोगे। इनमें से भी कौन सी ज्यादा स्टेबल है, स्टैगर्ड। स्टैगर्ड है, क्यों है वो रीजन सेम कि रिपल्शन क्या है, कम है। उसके बाद एनर्जी गैप कितना होता है, 14.2, उसमें कितना आ रहा था, 12 पॉइंट समथिंग आ रहा था ना, 12.55।
इसमें 14.2 किलो जूल पर मोल, तो एनर्जी गैप स्मॉल है जो कि रोटेशन हमारी स्टॉप नहीं करेगा, इंटरकन्वर्टेबल है रूम टेम्परेचर पे, समझ आ गया। उसके बाद है conformations of N butane. N butane में क्या है, ब्यूटेन मतलब चार कार्बन सिंगल बॉन्ड, ठीक है, चार कार्बन सिंगल बॉन्ड। अब इसने क्या बोल दिया, डाई मिथाइल। अब आप बुक में ये नाम देख के कंफ्यूज मत होना, है तो ब्यूटेन ही ना, इथ एन है ना। डाई मतलब दो, मिथाइल मतलब सी एच थ्री, दो तो मिथाइल है और एक इथेन है, तो इथेन मतलब कार्बन कार्बन और सी एच थ्री, तो ये क्या हो गया, एक दो तीन चार, है ना, तो कंफ्यूज मत हो जाना। डाई मिथाइल इथेन बात इक्वल ही है। अब ये क्या हो गया, C H three C H three methyl group हो गया, ये क्या है मेरा, इथेन है। अब देखो क्या किया, जो कार्बन सेकंड है और थर्ड है, दो मिथाइल ग्रुप से क्या है, अटैच है। उसके बाद क्या किया, अगर हम इन दोनों को फिक्स रखते हैं, इनको और इनको रोटेट करवाते हैं, तो हमारे पास छह कन्फर्मेशंस बनेगी, ठीक है। कौन कौन सी, सबसे पहले हमारे पास फुली एक्लिप्ड, ग्योस, एक्लिप्ड। अब देखो फुली एक्लिप्ड मतलब कार्बन कार्बन यानी C H three C H three पास पास आएंगे, एच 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 एच, ठीक है। फिर मैं सिक्सटी पे रोटेट करवाऊंगी तो क्या होएगा, C H three C H three ये इधर आ जाएगा, ये यहाँ और ये यहाँ। फिर सिक्सटी से करवाऊंगी इसको, क्या होगा, ये जो सी एच थ्री था ये यहाँ, ये हाइड्रोजन थी ये यहाँ आ गई, ठीक है, और ये जो हाइड्रोजन थी ये यहाँ आ गई, तो ये एक्लिप्ड बन गया, ठीक है। उसके बाद सिक्सटी पे रोटेट करवाया, एंटी, बिल्कुल एंटी बन गया, क्या बन गया, एंटी, अपोजिट में आ गया सारा कुछ, C H three C H three, ये एच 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 एच, यानी कुछ स्टैगर्ड टाइप का बन गया ना। अब देखो फिर एक्लिप्ड बन गया, फिर ग्योज बन गया। तो हमारे पास मेन कितनी आई, चार टाइप की, एंटी बन रहा है, ग्योज बन रहा है, एक्लिप्ड बन रहा है और फुल एक्लिप्ड बन रहा है, ठीक है। अब इनकी एनर्जी लेवल की बात करेंगे। एनर्जी में क्या याद रखना है आपको, वही बनना है एंगल ऑफ रोटेशन और पोटेंशियल एनर्जी। सबसे पहले हमने लिया फुली एक्लिप्ड, फिर ग्योज, फिर बना एक्लिप्ड, फिर बना एंटी, फिर एक्लिप्ड, फिर ग्योज और फिर फुली एक्लिप्ड। तो सबसे इस लाइन पे कौन लाई कर रहा है, एंटी। सबसे कम किसकी है, एंटी की, तो एंटी सबसे ज्यादा स्टेबल होगा, ठीक है गाइस। तो सबसे ज्यादा स्टेबल एंटी होगा। तो हमारे पास नेक्स्ट देखो, एंटी सबसे ज्यादा स्टेबल है क्योंकि दो मिथाइल ग्रुप है, जितना दूर वो हो सकते हैं उतने वो दूर हैं, रिपल्शन उनके बीच में कम होगी, उसका रीजन आपको पता ही है।
उसके बाद दो ग्योज हैं, ठीक है। उसके बाद पार्शियली एक्लिप्ड, और सबसे कम क्या है, फुली एक्लिप्ड हमारा स्टेबल है, सबसे कम। तो सीक्वेंस हमारे पास आ गई anti, anti gauche, partially eclipsed and fully eclipsed. ये सीक्वेंस आप याद रखना, क्वेश्चन आएगा। उसके बाद देखो जो एनर्जी गैप है बहुत कम है, जिसको हम इंटर कन्वर्ट कर सकते हैं, ठीक है, रूम टेम्परेचर पे। उसके बाद हमारे पास आया साइक्लो एल्केन्स। एल्केन्स मतलब सिंगल बॉन्ड, साइक्लो मतलब कुछ फिगर बनेगी, क्लोज फिगर बनेगी। तो हमारे पास एग्जाम्पल है साइक्लोप्रोपेन, यानी तीन कार्बन वाला, फिर चार वाला। देखो कार्बन जैसे जैसे इंक्रीज कर रही है एंगल भी क्या कर रहा है, इंक्रीज कर रहा है, यानी तीन वाला है सिक्सटी नाइन्टी। तो इन फिगर्स में क्या आ रही है, जनरली जो हमारा एंगल होता है टेट्राहेड्रल एंगल, वो कितना होता है one hundred nine degree twenty eight minutes ये होता है ना। लेकिन इनमें क्या हो रहा है, कम हो रहा है, तो इनमें क्या आ रहा है हमारे पास, एंगल स्ट्रेन आ रहा है। क्या वर्ड बोला मैंने, एंगल स्ट्रेन। ओके, ये बता दिया। इनमें क्या आ गया, एंगल स्ट्रेन आ गया। जितना ज़्यादा डेविएशन उतनी ज़्यादा रिएक्टिव होगी, क्या होगा, उतनी ज़्यादा रिएक्टिव होगी। अब हम एग्जाम्पल करेंगे साइक्लोहेक्सेन का। हेक्सेन, हेक्सेन मतलब छः कार्बन, क्या, छः कार्बन। इनमें जो स्ट्रक्चर बनेंगे दो टाइप के बनेंगे, चेयर और बोट। चेयर क्या है और बोट नॉन प्लेनर है। नॉन प्लेनर मतलब प्लेन पे लाई नहीं करती, ऊपर और नीचे लाई करेंगी। प्लेन के ऊपर नीचे भी कुछ ना कुछ होगा, सारा स्ट्रक्चर प्लेन में नहीं आएगा, ठीक है। तो इसके बाद आपको याद रखना है बोट, आप बोट बना सकते हो, किश्ती इस टाइप की होती है ना, तो ये हमारे पास क्या बन गया, बोट का स्ट्रक्चर बन गया सिंपल। यहाँ कार्बन है, यहाँ कार्बन, यहाँ कार्बन, यहाँ चार कार्बन ऊपर, दो नीचे, छह होगी। चेयर कैसे बनाएंगे, ऐसे चेयर होती है, है ना, इस टाइप में ही होती है चेयर। इसको थोड़ा नीचे खिंचका दो, फिर अपोजिट उल्टी चेयर बना दो, है, फिर इसको ऐसे। ये हमारे पास किसका बन गया, चेयर का। इनमें एंगल स्ट्रेन नहीं होता। अगर एंगल स्ट्रेन नहीं है तो स्टेबल होंगे, कोई चीज़ स्टेबल है तो वो रिएक्ट क्यों करेगी, तो वो अनरिएक्ट होती है, अनरिएक्टिव होती है, ठीक है। चेयर क्या है, ज़्यादा स्टेबल होता है एज कंपेयर टू बोट। अब वही चीज़ है कि क्यों, क्यों होता है, ठीक है, तो क्यों होएगा, नॉर्मल सी बात क्या है, कोई स्टेबल कब होता है, जब वो स्टैगर्ड में होता है। एक एक्लिप्ड पढ़ा था, एक स्टैगर्ड, तो स्टैगर्ड वाले क्या होते हैं, स्टेबल होते हैं। तो इसमें आपको क्या करना है, ये हमारा स्ट्रक्चर बनेगा। देखो ये है। अब यहाँ कार्बन है तो कार्बन के साथ हाइड्रोजन तो होगी होगी, है ना, तो एक हाइड्रोजन इधर, एक इधर, एक ऊपर यहाँ, तो ये क्या करेंगे, ये बन गया। अगर इसका मैं मॉलिक्यूल के टाइप में बनाऊं तो कुछ ऐसा बनेगा। कैसे, देखो जो चोंच है ना, पॉइंटेड साइड जिसको मैं बोल दूं, अगर अच्छी लैंग्वेज में बोलूं तो पॉइंटेड साइड या चोंच लगा लो, ये है इधर सेकंड और एक ये है, है ना। यानी इनको तो मैं सेंटर में रख दूं, C H two C H two, ठीक है, और दो दो ये फोर और थ्री और वन और सिक्स, ये फोर थ्री और वन सिक्स, स्टैगर्ड वाली बना सकते हो कॉन्फ़िगरेशन, तो ये स्टैगर्ड की कॉन्फ़िगरेशन आ जाएगी, ठीक है। तो इनके बीच में रिपल्शंस कम है, डिस्टेंस ज़्यादा है, इसलिए हमारा चेयर क्या होता है, ज़्यादा स्टेबल होता है। ओके, नेक्स्ट क्या है, बोट का बना सकते हो। बोट में क्या बनेगा, सेम चीज़ वही है, उसमें ऊपर क्या थे, दो है ना, तो दो ये हो गए, और फिर हमारे यहाँ किसका बन रहा है, ये एक्लिप्ड का बन रहा है, तो इसमें क्या है, पास पास है, रिपल्सन ज़्यादा होगी तो रिपल्शन ज़्यादा होगी तो क्या बनेगा, लेस स्टेबल बनेगा। उसके बाद देखो ये स्टैगर्ड और ये सारा कुछ बताया हुआ है जो मैंने आपको बता दिया। ऑप्टिकल आइसोमेरिज्म, ऑप्टिकल आइसोमर्स क्या होते हैं, ऑप्टिकल आइसोमर्स क्या होते हैं, सबसे पहले जो उनकी फिजिकल प्रॉपर्टीज़ है वो आइडेंटिकल होती है, ठीक है, जो केमिकल प्रॉपर्टीज़ है वो रिजेंबल करते हैं एक दूसरे की, डिफरेंट होते हैं किसमें, प्लेन पोलराइज लाइट में, ठीक है, differ only in the behaviour of towards plane polarise light. ये समझ आ गया। इस पूरे फिनोमिने को प्रोसेस जो हम स्टडी करते हैं उसको बोलते हैं ऑप्टिकल एक्टिविटी। ओके गाइस, अब सिंपल सिंपल जो टर्म्स हम यूज करते हैं ऑप्टिकल आइसोमेरिज्म में वो क्या क्या है। देखो plane polarise light, plane polarise light क्या होती है, वो लाइट जो क्या करती है, एक प्लेन में वाइब्रेट करती है। एक बीम ऑफ लाइट जो क्या करेगी, vibrate only in one plane, ठीक है। देखो the beam of light which has vibration only in one plane, ठीक है। अब कैसे बना सकते हैं हम, कैसे प्रोड्यूस कर सकते हैं ऐसी बीम जो कि एक ही प्लेन में वाइब्रेट करे, तो उसके लिए एक सेटअप है। इस सेटअप में क्या है, सबसे पहले कोई ऑर्डिनरी लाइन आ रही है, ऑर्डिनरी लाइट आई, ठीक है, ऑर्डिनरी लाइट है तो क्या करेगी, सभी डायरेक्शंस में वो क्या करेगी, ट्रैवल करेगी, वाइब्रेशंस होगी, ठीक है। नाइकोल प्रिज्म हम यूज करेंगे उसके लिए, और नाइकोल प्रिज्म उसको क्या कर देगा, पोलराइज कर देगा, और जो उसकी वाइब्रेशंस हैं, वाइब्रेशंस क्या हो जाएगी, एक प्लेन में हो जाएगी, ठीक है। ये सिंपल सा मेथड है कि कैसे हम क्या करते हैं, कोई भी लाइट है उसको एक प्लेन में वाइब्रेट करवाते हैं। तो उसके बाद नेक्स्ट है हमारे पास कि जो निकोल प्रिज्म है वो क्या कर रहा है, पोलराइजर की तरह एक्ट कर रहा है, पोलराइज कर रहा है हमारी जो बीम ऑफ लाइट आ रही है ऑर्डिनरी, उनको किसमें, प्लेन पोलराइज लाइट। ओके, उसके बाद नेक्स्ट डेफिनेशन हमारे पास आती है angle of rotation. Angle of rotation इसमें क्या है देखो, the angle through which a plane of polarise light get rotated on passing through the solution of optical active substance. इसको हम अल्फा से क्या करते हैं, शो करते हैं। यानी एक सॉल्यूशन है हमारे पास, ऑप्टिकली एक्टिव क्या है, सॉल्यूशन है। अगर हमारी लाइट उसमें से पास करेगी और क्या करेगी, कुछ ना कुछ एंगल से वो क्या कर देगी, रोटेट कर देगी। क्या कर देगी, कुछ ना कुछ एंगल से वो रोटेट करेगी, तो उस एंगल को हम बोलेंगे एंगल ऑफ रोटेशन, और अल्फा से हम उसको क्या करेंगे, रिप्रेजेंट करेंगे। ठीक है, उसके बाद पोलैरीमीटर क्या होता है, एक इंस्ट्रूमेंट है जो हम क्या करते हैं, एंगल ऑफ रोटेशन जिससे हम मेजर करते हैं। It is a instrument use for measuring the angle of rotation of plane polarise light. ठीक है, ये सिंपल सिंपल डेफिनेशन ही जो हम क्या करेंगे, यूज करेंगे। अब देखो क्या क्या बने हैं हमारे पास, रिक्वायरमेंट्स क्या है। एक हमें लाइट सोर्स चाहिए जो कि हम नॉर्मली यूज करते हैं, सोडियम लैम्प। क्या करते हैं, सोडियम लैम्प। दो हमें प्रिज्म चाहिए, निकोल प्रिज्म जिसको एक पोलराइजर की तरह एक्ट करेगा, एक एनालाइजर की तरह एक्ट करेगा। एक क्या है, एक ट्यूब चाहिए जो क्या होगी, जिसके अंदर हमारा होगा ऑप्टिकली एक्टिव सब्सटेंस का सॉल्यूशन। ठीक है, ये डायग्राम है पूरा, क्या है, सोडियम लाइट आई, सब डायरेक्शंस में वाइब्रेट हो रही है। फर्स्ट क्या है हमारे पास, नाइकोल प्रिज्म फर्स्ट जो पोलराइज करेगा उसको, यानी एक में वाइब्रेट की। ठीक है, उसके बाद क्या है, सॉल्यूशन है हमारे पास ऑप्टिकली एक्टिव सब्सटेंस का, वो क्या करेगा, कुछ ना कुछ रोटेट कर देगा उसको एंगल पे। ठीक है, फिर हमारे पास सेकंड प्रिज्म है, वो एनालाइजर की तरह एक्ट करेगा। ठीक है, ये पूरा प्रोसेस है। उसके बाद नेक्स्ट जो है हमारे पास, जो एंगल है वो क्या है, अल्फा है। ऑप्टिकली एक्टिव का किस किस पे डिपेंड करता है, फर्स्ट नेचर पे डिपेंड करता है कि हमारा जो ऑप्टिकली एक्टिव सब्सटेंस है वो कैसा है। ठीक है, कम ऑप्टिकली एक्टिव है, ज़्यादा है, मीडियम है, उस पर डिपेंड करेगा। सॉल्यूशन कितना लिया है उसकी कंसंट्रेशन, कंसंट्रेशन पे डिपेंड करेगा। सॉल्यूशन की लेंथ पे डिपेंड करेगा। जो हम सॉल्वेंट ले रहे हैं उसके नेचर पे भी डिपेंड करेगा। ठीक है, लैम्डा, लैम्डा मतलब वेवलेंथ जो है मोनोक्रोमेटिक लाइट की वो कितनी है, और जो सैंपल हमने लिया उसका टेम्परेचर कितना है। तो इस पे हमारा एंगल कितने फैक्टर्स हो गए, छह फैक्टर्स। छह फैक्टर्स पे हमारा एंगल ऑफ रोटेशन क्या करता है, डिपेंड करता है। ठीक है, उसके बाद हमारे पास स्पेसिफिक रोटेशन है। स्पेसिफिक रोटेशन में क्या करेंगे, it is a degree of rotation observed, कि क्या है डिग्री ऑफ रोटेशन जब हमने ऑब्जर्व की, when plane of polarise light is pass through a tube having path length 1 metre, 1 decimetre and concentration is 1 gram per millilitre. इसके लिए दो कंडीशन आपको याद रखनी है। रोटेशन एक तो सिंपल रोटेशन है, एक स्पेसिफिक क्या है रोटेशन। स्पेसिफिक में जो है ट्यूब की जो लेंथ होगी वह कित-, कितनी होगी, 1 डेसीमीटर, 1 डेसीमीटर। और जो कंसंट्रेशन है वो कितनी होगी, 1 ग्राम पर मिलीलीटर। ठीक है गाइस, तो ये हमारे पास क्या है, नोटेशन है कि हम क्या कैसे शो करते हैं स्पेसिफिक रोटेशन को। डी है टेम्परेचर, डी है टेम्परेचर और टी है टेम्परेचर और डी जो है हमारे पास है वेवलेंथ ऑफ लाइट। ठीक है, इतनी बात समझ आ गई। उसके बाद हमारे पास क्या है, जो एंगल है कैसे फाइंड आउट करेंगे, जो ऑब्जर्व एंगल है इनटू में क्या, लेंथ इनटू कंसंट्रेशन। ठीक है, ऑब्जर्व्ड एंगल अल्फा और length L into concentration. Chiral क्या होता है, अनसिमेट्रिकल। कायरल क्या है, अनसिमेट्रिकल, यानी a molecule which is not superimposable of its mirror image. जैसे पी बनाया मैंने तो ये क्या है, मिरर। उसके बाद पी कैसे बनेगा, ऐसे अगर मैं इस पी को उठा के इसके ऊपर रख दूं तो ये ऐसे होगा, यानी ये क्या है, सुपर इम्पोजिबल नहीं है, उसको हम बोलेंगे कायरल। ठीक है, ए कायरल कौन सा होगा, जो सुपर इम्पोजिबल है, जैसे ए बोल सकते हैं, ए लिया, ये मिरर इमेज बन गई उसकी। अब इसी ए को मैं उठा के यहाँ रख दूं तो क्या हो गया, सुपर इम्पोजिबल हो गया। डी क्या है, डी ले लिया, डी क्या है, मिरर इमेज बनाई तो ऐसे बनेगी। अब इस डी को मैं यहाँ रख दूं तो क्या है, कायरल है या एकायरल, तो इसकी सुपर इम्पोजिबल नहीं है, तो क्या बनेगा, एकायरल। तो ये था कायरलिटी का छोटा सा टॉपिक। सो यहाँ हमारा ऑलमोस्ट चैप्टर खत्म हो गया। जो टॉपिक है वो नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करेंगे। Thank you for watching this video.